आज के एपिसोड में बना रहे हैं अटरली डिलीशियस paneer lasooni, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल और ये बाकी के पनीर रेसिपीज से डिफरेंट है। वीडियो एंड तक देखें, पसंद आती है तो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब कर दें। मैं Nikita Ahuja स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम टमाटो एंड Onion की ग्रेवी बनाएँगे। उसके लिए मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई में वन टेबलस्पून रिफाइंड Oil और वन टीस्पून ज़ीरा ऐड किया है। इसमें हम इलायची भी ऐड कर देंगे। मैंने एक ही करी है। अच्छे से मिला दें। अब हम इसमें टू रफली chopped Onion यानी प्याज ऐड करेंगे। थ्री रफली chopped टमेटोज। इसके बाद इसमें आठ से दस कलियाँ लहसुन की डाल दें। ये पनीर लहसुन ही बना रहे हैं तो लहसुन भारी मात्रा में पड़ती है। एक टुकड़ा Ginger यानी कि अदरक का ऐड करना है और आठ से दस काजू भी इसमें ऐड कर दीजिए। धनिया पाउडर एक चम्मच, आधी से भी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। मैंने यहाँ पर एक चम्मच नमक ऐड की है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला दीजिए और फाइव मिनट्स के लिए लो पर कुक होने दीजिए। आफ्टर फाइव मिनट्स ये देखिए ऑयल अब हम इसमें 250 ml of water add कर देंगे, ठीक है। पानी मिक्स करने के बाद आप इसे एक बार मिला दीजिए और कवर कर कर हमें इन्हें कुक करना है approximately 20 to 25 minutes on low और मीडियम। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेजरमेंट चेक करें। 25 मिनट्स हो चुके हैं। Onion एंड Tomato gravy भी बनकर रेडी हो चुकी है। अभी हमें इन्हें कम्प्लीटली कूल डाउन करना है और फिर ही ब्लेंड करना है। ये कम्प्लीटली ठंडा हो चुका है। नाउ इसे पेस्ट फॉर्म में ब्लेंड कर देना है। सेम कढ़ाई में मैंने two tablespoons of oil add किया है और इसमें Ginger Julians और Green chilly बारीक कटी हुई ऐड कर देंगे और 12 से 13 कलियाँ लहसुन की भी ऐड कर दीजिए। इन्हें मिला दीजिए। ज़ीरा भी आप ऐड करें। दो से तीन मिनट तक कुक होने के बाद इसमें एक बारीक कटी हुई प्याज ऐड कर दीजिए और इन्हें ट्रांसलूसेंट होने तक हमें कुक करना है। जब ऐसा कलर हो जाए प्याज और लहसुन का, उसी समय हमें इसमें ऐड करनी है Tomato एंड Onion प्योरे। यही थिक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, वेलवेटी टेक्सचर होना चाहिए Tomato प्योरे का। अब हमें इन्हें लो पर पकाना है दो से तीन मिनटों के लिए। ये उड़ता है, ध्यान दीजिएगा। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ अ कप दही। दही ऐड करने के बाद आपकी जो फ्लेम है वो हमेशा लो पर रहेगी, ध्यान दीजिएगा। पाँच से छः मिनट के लिए इसे पकाएँ।
अब आधी छोटी चम्मच चीनी ऐड करेंगे, इससे जो टेस्ट है ना वो बैलेंस रहता है। और नमक स्वाद अनुसार आप ऐड कर दें, पहले भी ऐड किया था तो अभी अकॉर्डिंगली ऐड करें। लेटर इसमें डाल दीजिए गरम मसाला। मैंने मीट मसाला ऐड किया है, काफ़ी टेस्ट अच्छा आता है, आप गरम मसाला भी ऐड कर दें। इसके बाद क्रश्ड कस्तूरी मेथी और इन्हें मिला दीजिए दो से तीन मिनटों के। अब दो से तीन मिनट हो चुके हैं, इसमें ऐड कर दीजिए पनीर। मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पनीर लिया है, जिसे मैंने क्यूब शेप में कट कर दिया है। आप फ्लेम जो है वो लो पर ही रखेंगे, ध्यान रखें। इन्हें तीन से चार मिनट तक कुक होने दीजिए और वीडियो लाइक कर दीजिए। तो ये जो ग्रेवी है ये और शानदार बने, इस वजह से मैंने इसमें एक चम्मच फ्रेश क्रीम यानी मलाई ऐड की है और हाफ टी स्पून बटर भी ऐड किया है। ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे रिचनेस बढ़ती है। अब आप अच्छी तरीके से इन्हें मिला दीजिए। लगभग सब्ज़ी जो है वो रेडी हो चुकी है। आखिर में इसमें महीन कटा हुआ धनिया पत्ता ऐड करें अगर आपके पास अवेलेबल हो तो। तो ये लाजवाब सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसे असेंबल कर रहे हैं सर्विंग बोल में। ये लीजिए गर्मा गर्म restaurant style paneer lasooni बनकर रेडी है। मेरी फैमिली तो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो चुकी है मेरी कुकिंग स्किल से। आप भी बनाएँ और अपनी फैमिली को इम्प्रेस करें। एंड इससे हम खा सकते हैं नान, कुलचा या रोटी के साथ। ज़रूर वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। एंड कमेंट में मुझे बताएँ अगली कौन सी रेसिपी आप देखना चाहेंगे। सारे ही सोशल मीडिया अकाउंट्स पर हमें फॉलो करें। Instagram Nikita cook book. This is Nikita Ahuja signing off. Until next time, bye bye and take care.